Exercise 4.3 का क्वेश्चन नंबर फर्स्ट देखते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन में दिया हुआ है draw the graph of each of the following linear equations in two variables. देखो यहाँ पर आपको बहुत सारे इक्वेशंस दिए हुए हैं। अब इन इक्वेशंस का आपको ग्राफ ड्रॉ करना है। इक्वेशंस से कैसे हम लोग ग्राफ को ड्रॉ करते हैं ये चीज़ आपको मैं इस एक्सरसाइज के इंट्रोडक्शन पार्ट में बता चुका हूँ। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो उसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप जाके उसको जरूर देख लेना। तो यहाँ पर इक्वेशन से कैसे इस ग्राफ को ड्रॉ किया जाएगा, चलिए व्हाइट बोर्ड में देखते हैं। देखो फर्स्ट क्वेश्चन का जो पहला पार्ट दिया हुआ है इसमें बोला इक्वेशन दिया है x plus y is equals to four. अब अगर इस इक्वेशन हम इक्वेशन का यूज करके हम लोग को कोई ग्राफ ड्रॉ करना है तो हम लोग को कोऑर्डिनेट की जरूरत पड़ेगी, और उस कोऑर्डिनेट को हम लोग कैसे फाइंड आउट करेंगे। यहाँ पर जो x और y का वैल्यू होगा वो होगा ग्राफ का कोऑर्डिनेट, ठीक है। तो कोऑर्डिनेट फाइंड करने का इजी तरीका ये है कि इसका हम लोग सॉल्यूशंस फाइंड आउट करेंगे। आपको पता है linear equation in two variables के बहुत सारे सॉल्यूशंस होते हैं, इनफाइनाइट नंबर्स ऑफ सॉल्यूशंस होते हैं। तो हम लोग दो, तीन या चार सॉल्यूशन फाइंड आउट करेंगे तो हम लोग को कोऑर्डिनेट्स मिल जाएगा और उसके बेसिस पे हम लोग ग्राफ को ड्रॉ कर सकते हैं, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं। सॉल्यूशंस कैसे फाइंड करते हैं आपको पता है। पहले यहां पर x का वैल्यू को जीरो पुट करके देखते हैं। Let x equals to zero. अगर इस इक्वेशन में x का वैल्यू जीरो पुट किया जाए तो y का वैल्यू कितना आएगा। देखो यहां पुट करते हैं, zero plus y is equals to four हो गया। अब यहां पर जीरो तो जीरो हो गया, y का वैल्यू सीधा आ गया y is equals to four. तो पहला कोऑर्डिनेट हमको मिल गया, x का वैल्यू जीरो और y का वैल्यू आ गया फोर, ठीक। अब यहां पर पुट करके देखते हैं, y का वैल्यू अगर जीरो पुट करेंगे, let y is equals to zero, तो यहां क्या होगा, x plus zero is equals to four, या फिर आप लिख सकते हो x is equals to four. तो अब दूसरा आप लोग को जो कोऑर्डिनेट्स मिला है इसमें x का वैल्यू फोर है और y का वैल्यू जीरो है। एक और फाइंड आउट कर लेते हैं, अगर x का वैल्यू वन पुट करेंगे तो क्या होगा, let x equals to one. अब यहां पर अगर वन रखेंगे तो one plus y is equals to four हो गया। वन यहां पर प्लस में है, अगर उसको राइट साइड भेजेंगे वहां जाके सब्ट्रैक्ट हो जाएगा, y is equals to four minus one या फिर y is equals to three. तो यहां पर आपको फिर से दो कोऑर्डिनेट्स मिल गए, x का वैल्यू वन और y का वैल्यू थ्री। अब इसके बेसिस पे, ये तीन कोऑर्डिनेट्स के बेसिस पे हम लोग ग्राफ ड्रॉ कर सकते हैं। पिछले चैप्टर में, चैप्टर में आपने देखा है कि कोऑर्डिनेट्स को कैसे आप कार्टेशियन सिस्टम में रिप्रेजेंट कर सकते हो, बस वैसा ही करना है। ये आ गया आपका एक्स एक्सिस, ठीक है। देखो व्हाइट बोर्ड में मैं ड्रॉ कर रहा हूं तो ये परफेक्ट नहीं बनेगा, जब आप ग्राफ पेपर में या कॉपी में आप स्केल और पेंसिल से बनाओगे तो ये परफेक्ट आपका बन जाएगा। ये हो गया एक्स एक्सिस और ये वाई एक्सिस। यहाँ पॉजिटिव नंबर्स होते हैं, सेंटर पे आ गया zero one two थ्री फोर फाइव, ये negative numbers minus one, minus two, minus three, minus four, यहाँ ऊपर positive one two three four five six, नीचे negative minus one, minus two, minus three, minus four, minus five, minus six. देखो ये जो माइनस वाले वैल्यूज हैं इस इनको भी आप यहाँ पर यूज कर सकते हो। आप चेक कर सकते हो अगर x का वैल्यू माइनस वन पुट करेंगे तो y का वैल्यू क्या आएगा, उसके बेसिस पे भी यहाँ पर ग्राफ ड्रॉ कर सकते हो। ठीक है, आप यहाँ कोई भी नंबर ले सकते हो, पॉजिटिव भी निगेटिव भी। अगर आप निगेटिव नंबर लोगे तो निगेटिव साइड आपका, अ, जो ग्राफ है वो ड्रॉ होगा, पॉजिटिव नंबर्स लोगे तो पॉजिटिव साइड ड्रॉ होगा। चलो देखते हैं, पहला कोऑर्डिनेट है हमारे पास जीरो फोर, एक्स एक्सिस का जीरो तो यही है और वाई एक्सिस का फोर ये है, तो पॉइंट कहां बनेगा, यहां पर। इस पॉइंट का नाम है जीरो फोर। ठीक है, अगला दिया है फोर जीरो, यानी कि एक्स एक्सिस में फोर और वाई एक्सिस का जीरो। एक्स एक्सिस का फोर तो ये है और वाई एक्सिस का जीरो ये है, इसका मतलब पॉइंट बनेगा यहां पर फोर जीरो। नेक्स्ट पॉइंट आपके पास है वन और थ्री। ठीक है, ये कोऑर्डिनेट वन और थ्री है, एक्स एक्सिस का वन ये है और वाई एक्सिस का थ्री ये है, तो पॉइंट बनेगा यहां पर, ये पॉइंट है वन थ्री। अब आपको क्या करना है, स्केल का मदद, स्केल का यूज करके या फिर रूलर को यूज करके आप यहां पर इन तीनों पॉइंट्स को आप जोड़ दोगे तो आपको एक स्ट्रेट लाइन देखने के लिए मिलेगा। ठीक है, इस एक्सरसाइज के इंट्रोडक्शन पार्ट में मैंने आपको बताया है कि किसी भी linear equation in two variable का अगर आप ग्राफ ड्रॉ करते हो तो हमेशा एक स्ट्रेट लाइन ही बनता है। तो यहां पर एक स्ट्रेट लाइन ड्रॉ हो चुका है। इसी तरीके से आप सॉल्यूशंस फाइंड आउट करोगे, सॉल्यूशंस के बेस पे आपको कोऑर्डिनेट्स मिल जाएंगे और आप उसका ग्राफ को ड्रॉ कर सकते हो। मैं इसको रब कर लेता हूं, इसका सेकंड पार्ट देखते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन का जो सेकंड प्रॉब्लम दिया हुआ है या सेकंड इक्वेशन है वो है x minus y is equals to two. अब चाहो तो यहाँ पर, अ, निगेटिव वैल्यूज रख के भी आप आंसर ला सकते हो, जैसा भी चाहो आप कर सकते हो। तो मैं जीरो ही पुट करता हूं पहले, let x equals to zero. इस इक्वेशन में x का वैल्यू जीरो होगा तो zero minus y is equals to two हो गया, या फिर minus y is equals to two. अब याद रखो जब कभी भी आपको वैल्यू फाइंड आउट करना है तो आप y का वैल्यू फाइंड आउट कर रहे हो, माइनस वाई का नहीं। तो अगर यहां पर माइनस वाई आया हुआ है तो इस माइनस को हम लोग ऑपोजिट साइड शिफ्ट कर देंगे, तो इसका वैल्यू y का वैल्यू हो जाएगा माइनस टू। ठीक है, तो एक कोऑर्डिनेट मिल गया, x का वैल्यू जीरो, y का वैल्यू माइनस टू। अब y का वैल्यू अगर जीरो रखेंगे तो क्या होगा, let y is equals to zero, यहां हो गया x minus zero is equals to two, या फिर x का वैल्यू सीधा टू आ गया, क्योंकि x में अगर जीरो को किसी से भी सब्ट्रैक्ट करोगे तो आंसर तो वही आएगा। ठीक है, तो x का वैल्यू टू और y का वैल्यू जीरो। याद रखो पहले वाले में हमारे पास y का वैल्यू माइनस टू आया है, ठीक है, और यहां x का वैल्यू प्लस टू आया है। अब आगे एक काम करते हैं, x का वैल्यू वन ले लेते हैं, तो क्या होगा, one minus y is equals to two.
यहाँ हो गया minus y is equals to one को राइट साइड शिफ्ट करेंगे, यहाँ प्लस है वहां जाके सब्ट्रैक्ट होगा, टू माइनस वन, ये हो गया minus y is equals to one. अब सेम कंडीशन, यहाँ पर minus y is equals to two आ रहा था तो माइनस साइन को ऑपोजिट साइड शिफ्ट कर देंगे, ये हो गया y is equals to minus one. ठीक है, अब हमारे पास तीन कोऑर्डिनेट्स हो गया, तीसरा कोऑर्डिनेट है x का वैल्यू वन, y का वैल्यू माइनस वन। इसके बेसिस पे हम लोग ग्राफ को ड्रॉ करेंगे। तो मैं फिर से वही चीज बोलूंगा कि मैं व्हाइट बोर्ड में ड्रॉ कर रहा हूं तो ग्राफ परफेक्ट नहीं बनेगा। आप जब कॉपी पेन में बनाओगे या ग्राफ पेपर में बनाओगे तो ये ग्राफ एकदम परफेक्ट होगा। ठीक है, ये हो गया एक्स एक्सिस, ये हो गया वाई एक्सिस, और ये हो गया one two three four minus one minus two minus three minus four, या ऊपर में one two three four five minus one minus two minus three minus four. देख लेते हैं पॉइंट्स कहाँ कहाँ पर है। कोऑर्डिनेट आपका पहला दिया है जीरो और माइनस टू, तो एक्स एक्सिस का जीरो तो ये है, ठीक है, सेंटर पॉइंट जीरो है, सबका जीरो है, और वाई एक्सिस का माइनस टू। अब वाई एक्सिस ये है, वाई एक्सिस का माइनस टू यहां पर आएगा तो पॉइंट यहां पर बनेगा। ठीक है, इसका नाम है जीरो और माइनस टू, इस कोऑर्डिनेट लिख लेना है इसका। सेकेंड है टू और जीरो, एक्स एक्सिस का टू ये है, एक्स एक्सिस का टू और वाई एक्सिस का जीरो, वाई एक्सिस का जीरो ये है, तो पॉइंट यहां बनेगा, इसका नाम है टू और जीरो। ठीक है, आपको सिर्फ कोऑर्डिनेट लिख लेना है। लास्ट है वन और माइनस वन, तो एक्स एक्सिस का वन, एक्स एक्सिस का वन ये है, प्लस वन है, वाई एक्सिस का माइनस वन, तो ये वाई एक्सिस है, उसका माइनस वन ये है, तो पॉइंट कहां बनेगा, एक्स एक्सिस का वन और वाई एक्सिस का माइनस वन, पॉइंट बनेगा यहां पर, दोनों यहां पर मिल रहे हैं। ठीक है, ये इस पॉइंट का नाम है वन और माइनस वन। ठीक, अब इन तीनों पॉइंट्स को जोड़ते हुए आपको एक स्ट्रेट लाइन ड्रॉ कर देना है स्केल से। लाइन हमेशा स्ट्रेट ही ड्रॉ होगा, चाहे इस डायरेक्शन में हो या यहां पर हो या यहां पर हो या यहां पर हो, किसी भी क्वाड्रेंट पे होगा, ये जो लाइन है ये हमेशा स्ट्रेट ही ड्रॉ, ड्रॉ होगा। अगर लाइन आपका स्ट्रेट नहीं बन रहा है तो इसका मतलब आपने गलत सोल्यूशन फाइंड आउट किया है, आपको इक्वेशन को फिर से चेक करना है, सोल्यूशन को फिर से चेक करना है। ठीक है, तब आपका फिर से स्ट्रेट लाइन बन जाएगा। मैं इसको रब करता हूं, इसका नेक्स्ट पार्ट देखते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन का जो थर्ड प्रॉब्लम है, थर्ड इक्वेशन आपको दिया हुआ है y is equals to three x. अब यहाँ सेम चीज है, आपको इक्वेशन का, अ, सोल्यूशन फाइंड आउट करना है। पहले x का वैल्यू जीरो पुट करके देखते हैं, let x equals to zero, तो y is equals to three into x के जगह zero, y is equals to zero, क्योंकि थ्री से जीरो मल्टीप्लाई होगा तो जीरो ही आएगा। पहला कोऑर्डिनेट हमारा हो गया जीरो जीरो, क्योंकि x का वैल्यू भी जीरो और y का वैल्यू भी जीरो।
अब यहाँ पर y का वैल्यू अगर जीरो पुट करेंगे तो सेम मिलेगा अपने को, जीरो जीरो ही मिलने वाला है, ठीक है, इसलिए y का वैल्यू जीरो नहीं पुट करते, अपन एक काम करते हैं x का वैल्यू वन पुट कर लेते हैं, let x equals to one, तो y का वैल्यू क्या आएगा, y is equals to x के जगह वन रखना है, three into one, y is equals to आ गया थ्री। तो यहाँ दूसरा कोऑर्डिनेट मिल गया, x का वैल्यू वन तो y का वैल्यू थ्री। देखो यहाँ मैं y का वैल्यू जीरो इसलिए नहीं रख रहा हूं क्योंकि जब आप x का वैल्यू जीरो रख रहे हो तो y का वैल्यू भी जीरो आ रहा है। इसका मतलब अगर आप y का वैल्यू जीरो रखोगे तो फिर से x का वैल्यू जीरो आएगा, तो आपको जो दूसरा कोऑर्डिनेट मिलेगा वो भी जीरो जीरो होगा, तो कोई मतलब का नहीं देगा आपको, दूसरा कोऑर्डिनेट फिर से फाइंड आउट करना ही पड़ेगा। इसलिए बेहतर है कि आप x का वैल्यू कुछ दूसरा पुट कर लो, वन टू थ्री कुछ पुट कर लो तो सही रहेगा। नेक्स्ट अपन देखते हैं अगर x का वैल्यू टू होगा तो क्या होगा, let x equals to two, यह हो जाएगा y is equals to three into two, y का वैल्यू आ गया सिक्स। तो अगला जो कोऑर्डिनेट है वो है टू और सिक्स, x का वैल्यू टू, y का वैल्यू सिक्स। अब इसके बेस पे हम लोग को ग्राफ ड्रॉ करना है, फिर से ग्राफ ड्रॉ कर लेते हैं। ये हो गया x एक्सिस और ये हो गया y axis, one two three four five six, क्योंकि सिक्स तक मैक्सिमम क्या है, ऊपर भी सिक्स तक जाएगा, one two three four five six, और नीचे तो कहीं कुछ भी ले सकते हो क्योंकि माइनस वाला कोई वैल्यू नहीं है, minus one minus two minus three minus four minus one minus two minus three minus four और सेंटर में जीरो। तो अब देखते हैं पहला पॉइंट कहाँ बनेगा। पहला जो कोऑर्डिनेट है आप देखो जीरो जीरो है, एक्स एक्सिस का भी जीरो है, वाई एक्सिस का भी जीरो है। एक्स एक्सिस का जीरो यही है, वाई एक्सिस का भी जीरो यही है, तो पहला पॉइंट तो यही हो गया जीरो जीरो। दूसरा है वन और थ्री, एक्स एक्सिस का वन ये है, वाई एक्सिस का थ्री, वाई एक्सिस का थ्री है, तो पॉइंट यहां पर बनेगा, ये हो गया वन और थ्री। नेक्स्ट आपके पास है टू और सिक्स, एक्स एक्सिस में टू और वाई एक्सिस में सिक्स, तो ये टू और सिक्स आप देखोगे तो ऊपर जाएगा, पॉइंट यहां पर बनेगा। अब यहां से आप एक लाइन स्ट्रेट आप ड्रॉ करोगे स्केल से तो ये एक स्ट्रेट लाइन बनेगा, ठीक है। देखो व्हाइट बोर्ड में आपको स्ट्रेट नहीं दिख रहा होगा क्योंकि मैं बिना रूलर के, बिना स्केल के, बिना पेंसिल के, बिना मेजरमेंट के ड्रॉ कर रहा हूं। जब आप ग्राफ पेपर में ड्रॉ करोगे तो ये परफेक्ट बनेगा, या फिर कॉपी में भी अगर आप पेंसिल से और स्केल से ड्रॉ करोगे तो ये एक परफेक्ट स्ट्रेट लाइन बनेगा। जब कभी भी आपको एक स्ट्रेट लाइन ना मिले तो आप समझ जाना कि आपका सोल्यूशन गलत है, आपको सोल्यूशन को फिर से चेक करना है इस इक्वेशन का, ठीक है। मैं इसको रब करता हूं, इसका एक और पार्ट बचा हुआ है वो भी देखते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन का जो फोर्थ पार्ट है, आपको फोर्थ पार्ट में दिया हुआ है three is equals to two x plus y. अभी तक आप जितना भी इक्वेशन दिखे हो उसमें आपको एक्स और वाई वाला वैल्यू लेफ्ट साइड मिलता था और कांस्टेंट टर्म वाई साइड, तो इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। आप चाहो तो इसको ऐसे भी लिख सकते हो two x plus y is equals to three, ठीक है, कैसे भी लिखो फर्क नहीं पड़ने वाला। सोल्यूशन बस फाइंड आउट करना है। पहले एक्स का वैल्यू जीरो लेते हैं, let x equals to zero, तो ये हो जाएगा two into zero plus y is equals to three, two into zero तो जीरो हो गया, तो y का वैल्यू आ गया थ्री।
एक कोऑर्डिनेट मिल गया, पहला x का वैल्यू जीरो, y का वैल्यू थ्री। अब यहां पर y का वैल्यू अगर जीरो पुट करेंगे तो क्या होगा, let y is equals to zero, तो ये जाएगा two x plus zero is equals to three. देखो यहां पर क्या होगा, हमारे पास एक फ्रैक्शनल नंबर आ जाएगा, ठीक है, क्योंकि जब अपन इसको सॉल्व करेंगे तो ये थ्री बाई टू हो जाएगा, तो आपको ग्राफ में ड्रॉ करना थोड़ा सा मुश्किल हो जाएगा। हालांकि बहुत दिक्कत नहीं है क्योंकि आपको ग्राफ में फ्रैक्शनल नंबर, आ, आ, पॉइंट आउट करना आपको पता है, प्लॉट करना आपको पता है, लेकिन फिर भी हम लोग अब क्या करेंगे, यहाँ पर x का वैल्यू को ही अज्यूम करके चलेंगे ताकि y का वैल्यू जो है हमारे पास, आ, ऐसा ना आए कि वो फ्रैक्शनल नंबर हो, ठीक है। मैं अज्यूम कर लेता हूं let x equals to one. अगर x का वैल्यू वन रखेंगे तो क्या होगा, ये हो जाएगा two into one plus three is equals to, sorry one plus y is equals to three. Two into one two हो गया, two plus y is equals to three. Two यहाँ प्लस में है, राइट साइड जाके माइनस हो जाएगा, तो ये हो जाएगा y is equals to three minus two, y का वैल्यू आ गया वन। यानी कि अगर x का वैल्यू वन है तो y का वैल्यू भी वन ही होगा इस इक्वेशन में, ठीक है। अब x का वैल्यू अपन टू पुट करके देख लेते हैं, let x equals to two. देखो मैं सिर्फ x का वैल्यू इसलिए अज्यूम कर रहा हूं क्योंकि अगर आप y का कोई वैल्यू अज्यूम कर लेते हो तो आपके पास हो सकता है कि फ्रैक्शनल नंबर आ जाए, राइट साइड में आपको रेशनल नंबर मिलेगा और रेशनल नंबर को जब आप, अ, ग्राफ में प्लॉट करोगे तो आपके लिए थोड़ा सा मुश्किल जाएगा, ठीक है। इसलिए आप x का वैल्यू अज्यूम करते हुए चलो ताकि आपको कोई रेशनल नंबर या फ्रैक्शनल नंबर ना मिले। x का वैल्यू यहां पर टू पुट करना है तो ये हो गया two into two plus y is equals to three, ये हो गया four plus y is equals to three या फिर y is equals to three minus four, क्योंकि फोर इधर प्लस में है, राइट साइड जाके सब्ट्रैक्ट हो गया। Y is equals to minus one, four minus three one हो गया, जो फोर बड़ा है फोर का साइन लेंगे माइनस साइन। अब हमारे पास तीसरा जो कोऑर्डिनेट आया है वो है x का वैल्यू टू और y का वैल्यू माइनस वन, ठीक है। अब इसको प्लॉट करके देखते हैं, बहुत इजी है। ये हो गया अपना ग्राफ, ये x एक्सिस आ गया, ये y एक्सिस, सेंटर पे जीरो है, ये हो गया one two three four five और इधर भी आ गया minus one minus two minus three minus four minus five और ऊपर जाएगा positive number one two three four five, नीचे minus one minus two minus three minus four और माइनस फाइव। देख लेते हैं कोऑर्डिनेट कहाँ कहाँ है। पहला एक्स एक्सिस में जीरो, एक्स एक्सिस का जीरो तो यही है, और वाई एक्सिस का थ्री, वाई एक्सिस का थ्री यहां पर है, तो पॉइंट बनेगा यहां पर जीरो थ्री। दूसरा है वन वन, एक्स एक्सिस का भी वन, वाई एक्सिस का भी वन, एक्स एक्सिस का वन ये, वाई एक्सिस का वन ये, तो पॉइंट बन गया यहां पर वन वन। तीसरा है टू और माइनस वन, एक्स एक्सिस का टू, वाई एक्सिस का माइनस वन, तो पॉइंट आपको यहां मिलेगा, ये यहां से उतर के यहां तक, यहां से उतर के यहां तक पॉइंट मिल गया यहां पर, ठीक है। इसको मैं रब कर देता हूं, ये पॉइंट ये है टू और माइनस वन।
अब आपके पास तीन पॉइंट है, इन तीनों पॉइंट को ज्वाइन करते हुए एक लाइन आपको ड्रॉ कर लेना है जो कि आपका स्ट्रेट लाइन बनेगा, क्योंकि अगर स्ट्रेट लाइन नहीं बना तो आपका सोल्यूशन गलत है। ठीक है, तो इसी तरीके से आपको इक्वेशंस का सोल्यूशन फाइंड आउट करके उसको ग्राफ में रिप्रेजेंट कर लेना है। तो ये हो गया एक्सरसाइज 4.3 का फर्स्ट क्वेश्चन।